मैं जो प्रस्ण उठाया है जिस पर मैं बात करने जा रहा हूँ बहुत ही गंभीर मामला है सिक्षा का उद्देश से व्यक्ति के संपूर्ण व्यक्तित्ट के विकास से जुड़ा होता है और जो पैटर्ण हमारे हाँ पहले चला था उसने इस देश को बहुत बड़े सिक्षावित एड़ोकेट्स साइंटिस्ट दिये लेकिन नई सिक्षा पद्दती में और खास्तोर से जो कंपटीटिव एक्जामिनेशन्स हैं उनमें जो सिस्टम चालू किया है उसने सारी पुरानी विवस्था को और जो एक्स्प्रेस करने की छमता होती है अब ब्यर्थी की या स्टुटेंट की उसको खत्म कर दिया है objective questions जो पूछे जाते हैं ये जो नकल और copying या ये सब होती है पेपर लीक होता है इसका सबसे बड़ा कारणी ये है कि 15 मेट में 100 सवालों का टिक मार करा के दे दिये उत्तर लीक हो गया आप जब पढ़ते थे तो कम से कम 200-200 सब्दों में किसी सवाल का जवाब देना होता था उससे जादे भी उसमें पूरा एक एक्स्प्रेसन की छमता डेवलप होती थी अब ब्यर्थियों में स्टुडें Sir, nothing will go and record and I listen to everything and I go through every subject of it. Sorry sir, don't cast aspersions on me that way. You are saying I am not listening. I am so glad sir, you are watching me, but I can't see you every time. Please cooperate with me. Professor Ram Gopal, with his whole experience, he is raising a very important issue. Please lend your ears to him. Our time is a new series, please. Time is a new series, please. Time is a new series, so I am not saying that I was selected in the IS, the secretary says it, the director says it, the secretary says that you have to go to a letter, you have to bring it to the draft. पना के लिए आओ, उसमें 20 बार करेक्शन सेक्टी को करना पड़ता है. क्योंकि अब्जेक्टिव हो गया सब मामला, कोई इंटेस्ट नहीं है कि ज्यादा डिटेल में पढ़ें किसी को जाएं उसमें. मानली जी एक सवाल पूछा जाता है, कि पन्निन नहरू, अटल जी, यब मोधी सवाल पूछा जाएं कि इनमें कौन सा बैता है, वो कहते हैं कि ए, बी, सी, लिख दीजी, अब उसमें रीजनिंग तो होनी चाहिए, वो रीजनिंग दी ही नहीं जाती है, नहीं पढ़ाई ज अब कोई हो रहा है पैदा, कोई हो रहा है, तो क्यों लांचन लगा रहा है पुरानी बिवस्ता पर उसको लाईए, इसको अठाईए, जिससे कुछ बिद्वान फिर देश में पैदा हो सकें देने बाप्तर